तो Hey guys again welcome to our channel. बात करने वाले हैं कल के दिन nifty, bank Nifty और Finnifty को कैसे आप ट्रेड करेंगे और कौन सा लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी अच्छी लर्निंग मिलने वाली है। और अगर दोस्तों इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पर nifty का डेली चार्ट लगा रखा है। मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि nifty यहाँ पर देखेंगे इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड करिए। आज के दिन एक पावर कैंडल के साथ यहाँ पर ब्रेकडाउन मिला है, बट यहाँ पर जो लेवल था अपना उस लेवल के ऊपर ही मार्केट वहीं से गिरावट दिखाई। देखेंगे नेगेटिव कैंडल बनी, मैंने बोला था इसका हाई क्रॉस करेगा, कल के दिन का जाके वीडियो देखेगा, मैंने उसमें बताया था क्लियर कि इसका हाई क्रॉस करेगा तो अपन कंटिन्यू 222 के आसपास जाते हुए दिखाई देंगे। बट दोस्तों यहाँ पर अपन नहीं गए और अप साइड में यहाँ पर डाउन साइड का एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिला और डाउन साइड के अंदर अपने को nifty देखने को मिली। आज किसी रीज़न से मैंने कोई ट्रेड नहीं किया है, कोई भी ट्रेड नहीं किया है, ना मैंने ट्रेड किया है, क्योंकि दोस्तों जहाँ कंफ्यूजन होता है वहाँ पर आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए। मॉर्निंग में थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो गया था, मैं अपनी एनालिसिस के ऊपर नहीं टिक पाया था, इसी रीज़न से मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया था। इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता है तब तक आपको ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि दोस्तों मैं अभी श्योर नहीं था कि इतनी गिरावट भी दिखा सकती थी या फिर नहीं। मैं थोड़ा कंसोलिडेशन के माइंडसेट से ट्रेड कर रहा था आज के दिन, तो मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया था। अभी 15 मिनट के चार्ट के ऊपर देखेंगे मार्केट जैसे इस लेवल के आसपास ओपन हुआ 22,000 के आसपास, और इस तो पहले ही यहाँ पर रेजिस्टेंस था और ये लेवल नहीं निकालता है तब तक अपन कोई भी बाइंग के लिए नहीं जाएंगे, मैंने ऑलरेडी बताया था। और यहाँ पर सडनली डाउन साइड आया और डाउन साइड के अंदर एक अच्छा मूवमेंट देखा। उसके बाद जो अपना लेवल था यहाँ पर 800 780 का, वो लेवल यहाँ पर होल्ड किया। उसके बाद डाउन साइड आया, 680 के आसपास से सपोर्ट लिया और वापस अप साइड में जाके क्लोजिंग करी। अभी दोस्तों कल के दिन अगर फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपनिंग के बाद ये लेवल निकालता है तो वापस एक अपसाइड का इस लेवल के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है 22,000 का। अगर दोस्तों यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग होता है, फ्लैट ओपनिंग के बाद ये लो निकालता है, यानी कि दोस्तों 680 के नीचे अगर कंटिन्यू सस्टेन होता है तो कंटिन्यू डाउन साइड में अपने को 21,500 के आसपास भी आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये नज़र बना के रखेगा। अगर गैप अप ओपनिंग होता है, गैप डाउन ओपनिंग होता है तो यहाँ पर प्राइस एक्शन को समझेंगे। गैप अप ओपनिंग होता है तो दोस्तों इस जगह से वापस आपको सेलिंग देखने को मिलेगी। कोई नेगेटिव कैंडल देखिए पहले 5 मिनट की कैंडल में और उसी के हाई का एसएल लगाकर वहाँ पर इसका लो क्रॉस करने के साथ आप सेल कर दीजिएगा, आपको एक मोमेंटम वहाँ पर क्विक मिल जाएगा और एक मोमेंटम देखने को मिलेगा। गैप डाउन ओपनिंग होता है तो थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजिंग मार्केटिंग होगा, मार्केट होगा, थोड़ा सा अपसाइड जाएगा या फिर सडनली ऐसा कुछ डाउन साइड आता है तो यहाँ पर इग्नोर करेंगे, कोई भी जल्दबाजी में ट्रेड नहीं करेंगे। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा कि आपको कौन सा ट्रेड कब लेना है nifty में, bank Nifty में और Finnifty में। ठीक है, फ्री टेलीग्राम ग्रुप है, ज्वाइन कर लीजिए।
Bank Nifty मेरे को ऑलरेडी नेगेटिव लग रहा था, मैंने कल के दिन भी बताया था कि आपको नेगेटिव कैंडल मिलना है और यहाँ पर बेरिश इनगल्फिंग कैंडल बन गई है, तो यहाँ पर डेफिनेटली नेगेटिव है और जो ट्रेंड लाइन थी उस ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकडाउन दे दिया है और एक अच्छा मोमेंटम अपने को डाउन साइड में एक स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल क्लोज हुई है। सारा का सारा एच डी एफ सी का कमाल था, जैसे 500 के लेवल को ब्रेक किया और डाउन साइड में आ गई है। मैंने बोला था forty, forty five thousand five hundred को ब्रेक करेंगे तो अपन फोर्टी फाइव के आस, थाउजेंड के आसपास आते हुए दिखाई देंगे और 45,000 के आसपास आके अपन यहाँ पर आज के दिन क्लोजिंग दी डेली चार्ट पे नेगेटिव है। यहाँ पर अगर कंटिन्यू इसका लो ब्रेक करता है तो कंटिन्यू अपन और भी नेगेटिव आएंगे। अभी देखते हैं 15 मिनट के चार्ट के ऊपर। मैंने और चीज़ भी बोली थी कि जब तक, जब तक लोकसभा के चुनाव नहीं होंगे तब तक मार्केट थोड़ा डाउन साइड में या फिर अनडिसीजन होगा, कोई भी डिसाइडेबल नहीं होगा, ठीक है। गैप अप ओपनिंग हुआ कुछ पॉइंटों के साथ, गैप अप ओपनिंग के बाद देखेंगे तो 46,000 के ऊपर सस्टेन नहीं हुआ। सस्टेन होता अगर 46,044 या 46,033 के ऊपर सस्टेन होता तो अपन यहाँ पर कोई अपसाइड का ट्रेड लेते हैं। बट दोस्तों यहाँ पर 15 मिनट की कैंडल पॉजिटिव बनी थी, उसका हाई भी क्रॉस हुआ, नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर अपसाइड भी गई, बट कंफ्यूजिंग कैंडल थी। और यहाँ पर कंटिन्यू देखेंगे डाउन साइड में साफ सेलिंग आई, एच डी एफ सी में काफ़ी अच्छी सेलिंग थी, इसी वजह से ये सेलिंग आपको देखने को मिली। उसके बाद सपोर्ट ज़रूर से लिया था मैंने 500 400 के लेवल से, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था ये लेवल में थोड़ा होल्ड करेगी, होल्ड किया और होल्ड करने के बाद देखेंगे वापस डाउन साइड में आपको पोल एंड फ्लैग का पैटर्न बनाकर डाउन साइड में मार्केट देखने को मिला है। अभी दोस्तों कल के दिन 45,000 के आसपास यानी कि फ्लैट ओपनिंग होती है 45,000 से 100 के बीच में, 200 के बीच में, तो यहाँ पर थोड़ा सा एक 15 मिनट की कैंडल वेट कीजिएगा, फिर जिस साइड में ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन देता है। अप साइड के लिए मैं थोड़ा ज़्यादा अग्रेसिव बाइंग करने की कोशिश नहीं करूँगा और सेलिंग यहाँ पर forty five thousand, nine, forty four thousand nine fifty five के नीचे आता है तो यहाँ पर थोड़ी सी सेलिंग करेंगे जो 48 के आसपास, forty four thousand eight hundred, forty four thousand six hundred, five hundred के आसपास आते हुए दिखाई दे सकती है। अदरवाइज थोड़ा कंसोलिडेशन भी हो सकता है, तो ये भी नज़र बना के रखेगा, कोई जल्दबाजी करने की ज़रूरत है नहीं है, ठीक है। अभी देख लेते हैं अपन फिन निफ्टी को कल के दिन कैसे ट्रेड करेंगे। फिन निफ्टी में भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिया था। डाउन साइड में देखेंगे ब्रेकडाउन किया, ब्रेकडाउन के बाद अच्छा मोमेंटम मिला मार्केट में। और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे 20,000 के आसपास आके, मैंने लेवल आपको ऑलरेडी बताया कि 20,000 का आसपास आके मार्केट क्लोज होगा अगर नेगेटिव हुआ तो। अभी दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ये ट्रेंड लाइन भी देखने को मिल रही है, इस ट्रेंड लाइन को भी मार्केट सपोर्ट कर रहा है और यहाँ पर मार्केट डाउन साइड की तरफ इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक डाउन किया है। तो इस चैनल को ब्रेक डाउन किया है मार्केट ने, तो डाउन साइड में आने की पूरा एक आपको सिनेरियो देखने को मिला। बट कल के दिन अगर होल्ड कैंडल मिलती है या फिर कंटिन्यू करती है तो अपन यहाँ पर 19,500 के आसपास भी देखने को मिलेंगे आने वाले वीक के आसपास, तो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फिलहाल मेरे को 19,800 का टारगेट कल के दिन दिख रहा है, अगर कंटिन्यू करता है तो डेली चार्ट के ऊपर ये देखने को मिल सकता है। अभी 15 मिनट के चार्ट के ऊपर देखते हैं कि 15 मिनट के चार्ट के ऊपर कैसे अपन ट्रेड कर सकते हैं। सेम वही bank Nifty की तरह ही यहाँ पर होल्ड किया मार्केट ने, होल्ड करने के बाद जैसे ही ये लेवल निकाला है और लेवल निकालने के बाद ही शार्पली डाउन साइड आया। ये थोड़ा सा क्रूशियल लेवल था मेरे लिए, तो मैं थोड़ा ट्रेड में कंफ्यूजन कंफ्यूजन था कि डाउन साइड में इतना मूवमेंट नहीं करेंगे, बट एच डी एफ सी ने काफ़ी डाउन साइड का मोमेंटम दिया, तो उसी मोमेंटम की वजह से यहाँ पर एक डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिला है। अभी दोस्तों यहाँ पर देखेंगे होल्ड किया, होल्ड करने के बाद वापस 20,200 का लेवल था अपना, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, ये एक सपोर्ट था, सपोर्ट पे होल्ड किया, होल्ड करने के बाद वापस ब्रेकडाउन दिया और 20,000 के आसपास आके क्लोजिंग दिया मार्केट ने, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर कल के दिन क्या हो सकता है, कल के दिन अगर दोस्तों यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग होती है तो थोड़ा सा अपसाइड जाने दीजिए, इस लेवल के आसपास वापस आता है तो वापस सेल करेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पर अपसाइड जाता है तो मैं थोड़ा इंटरेस्टेड नहीं हूँ मार्केट में, अभी नेगेटिव सिनेरियो है तो यहाँ पर मैं सेल करने के मूड में ही हूँ, बाइंग के मूड में कोई भी ज़्यादा तेज़ी से बाइंग करने की कोशिश नहीं करेंगे, ठीक है। और अगर कहीं अपॉर्चुनिटी मिलती तो एक लोड के साथ ही ट्रेड करेंगे, ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना भी अच्छा नहीं है, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग के बाद लो क्रॉस करता है, twenty thousand nineteen thousand nine eighty के लेवल को ब्रेक करता है तो मैं डायरेक्ट सेल करूँगा और अपने 1800 क्वांटिटी के साथ ही सेल करना प्रेफर करूँगा। बट आप अपने एक लोड या फिर दो लोड पे ट्रेड कीजिए, ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी के साथ ट्रेड नहीं करेंगे। गैप अप ओपनिंग होती है इस लेवल के आसपास तो यहाँ से मैं पहले फाइव मिनट की कैंडल से ही सेल सेल करने की कोशिश करूँगा। अगर अप साइड में जाएगा तो थोड़ा सा मेरे को और भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, इस लेवल के आसपास 250, दो तीन सौ के आसपास जाता है तो थोड़ी अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलेगी मेरे को सेल करने की, तो मैं सेल ही करना प्रेफर करूँगा, क्योंकि यहाँ पर जो सेलर्स जो सेलर्स चूक गए हैं, जिसने यहाँ पर ट्रेड नहीं लिया है, वो यहाँ से वापस मार्केट ओपन होगा तो ये ट्रेड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अगर गैप डाउन ओपन होता है तो वेट करूँगा मैं थोड़ा सा अपसाइड जाने की इस लेवल के आसपास, और थोड़ा सा डाउन नेगेटिव कैंडल मिलेगी तो यहाँ पर मैं सेल करने की कोशिश करूँगा। अदरवाइज डायरेक्टली सेलिंग में जाता है तो मैं थोड़ा इग्नोर करने की कोशिश करूँगा। और आपको अगर कुछ भी समझ में नहीं आया हुआ है इस एनालिसिस में और मैं कैसे लेवल्स फाइंड करता हूँ, कैसे लेवल्स के साथ ट्रेड करता हूँ, वो भी अगर आपको सीखना है तो हमारा प्रीमियम मेंबरशिप ग्रुप ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और दोस्तों जो हमारे लेवल्स होते हैं वो लेवल्स यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, level to level dot to dot काम करते हैं। देखेंगे लेवल देखेंगे यहाँ पर देखिए ये ऑलरेडी लेवल आज नहीं लगाया, काफ़ी दिनों पहले लगाया था। ये लेवल आज नहीं लगाया, काफ़ी दिनों पहले लगा के रखा था। और ये देखेंगे जो लेवल हमने लगा रखे हैं उस लेवल पर डॉट टू डॉट काम करता है मार्केट। तो डॉट टू डॉट मार्केट काम कैसे करता है वो सारी चीज़ें सीखने के लिए प्रीमियम मेंबरशिप ग्रुप ज्वाइन कीजिए। डिस्क्रिप्शन में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी प्रीमियम मेंबरशिप ग्रुप की, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए इन्फॉर्मेशन से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी thank you for watching this video. Channel पे कोई नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर से फॉलो कीजिए। Thank you for watching this video.